हेलो गाईज, वेलकम टो एसे टुटोरियल, आज इस वीडियो में हम लोग सोली स्टेट के बारे में पढ़ेंगे, जो कि क्लास 12 का है, और इस चेप्टर से आपको टोटल 4 मार्ग का क्वेस्टन पूछा जाता है, तो सबसे पहला टोपिक हो गया इसमें, कि सोलीड होता क्या है, सोलीडी इस देट ए स्टेट ऑप मेटर, वेर धार belonging इनरजी इस भचेट है, जहां पे थारमल एनरजी बहुत ली कम होता है, ऐस कोंपेर टू Mexican जाता हैं के होता है, यहीशा के बिस्ट के बीच पहलता फैको सोλीड हो गया है, यह कूई एक आपका सोलीड है यह cubic solid ही मालनेते हैं हम लोग कि इस type का solid में इसका अंदर में जो atoms present रहते हैं उस atoms का जो constituent particle है वो constituent particle क्या होता है freely move करते हैं कभी इधर जाते है कभी इधर जाते है जो ions होता है वो सब क्या करते है move करते हुश मूब करने का वदिस से एक energy produce होता है उस energy को हम लोग thermal energy कहते हैं तो वो क्या होगा solid के अंदर में thermal energy क्या होगा वो कम होगा as compared to molecular energy जो molecules का बीच में energy है तो यह था हम लोगा solid का definition पहले हम लिखते थे solid का definition क्या है कि solid का अपना definite shape होता है solid वो एक volume occupy कर सकता है solid का mass होता है तो वो सब हम लोग lower class में लिखते थे और यह हो गया अभी हम लोग 12 class में तो थोड़ा इस्टेंडर लिखना ही होगा तो यह हम लोग लिखे solid का definition फिर आगया classification of solid classification of solid solid का हम लोग कैसे classified किये हैं तो on the basis of arrangement सजावत के आधार पे इसका जो constituent particle है या solid हो गया उसको हम लोग क्या करेंगे classified करेंगे दो class में क्या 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 क्रिस्टिलाइन solid एक हो गया एमर्फस solid एमर्फस का मतलब होता है एकदम आपका मैदा का तरह पीछा हुआ जो की आपका एरंजमेन क्रिस्टिलाइन solid क्या होता है एक regular एरेंजमेंट होगा उसमें और में क्या होता है इमर्फ एक्जामपल ले सकते हैं कि माल लिजाए कोई एक क्लासरूम में बच्चे 5-1 बेंच में 5 लड़के बैठें फिर से 3 लड़के बैठें फिर चार लड़के बैठा हैं तो यह एमर्फस solid का example हो गया क्या हो गया क्या हो जाएगा क्योंकि इसका कोई driving नहीं है कोई arrangement नहीं है तो यह हो जाएगा उमर्फस solid लेकिन अगर कोई एक LED में कोई लड़का पाँंच बैठा फिर उसके 5 बैठा है फिर उसके पीछे 4 बैठा फिर 5 बैटा फिर 5 फिर 5 फिर 4 हो जाएगा तो यह पहले 5 फिर 4 फिर 5 फिर 4 तो इस टाइप का एक arrangement हो जाएगा तो उस arrangement को हम लोग क्या कहते है crystalline solid यह था यह दो example देखे भी आप समझ सकते हैं उसके बाद में दूसरा इसका आपका point हो गया they have high melting point इसका क्या है high melting point होता है they have low melting point किसका crystalline solid का melting point ज्यादा होता है और आइमर्फा solid का आपका melting point काम होता है तिन नमर हो गया इसका यह यह बहुत important है they are anisotropic यह क्या होता है anisotropic the different physical parameter or properties such as यह different physical parameter या properties को क्या बोला जाता है melting point हो गया boiling point हो गया surface tension गया viscosity graphic index or are different along different direction क्या बोला गया है कि एक solid यह क्रिस्टिलाइन solid है crystalline solid में इसका जो boiling point हो गया selective index हो गया melting point हो गया शर्फेसंत्या ticking गया वह अलग अलग direction में अलग होगा इस direction में जाएंगे तो वह तो अलग होगा इस डाइयरेक्ष संवे जाए तो वह अलग होगा कहीं बी कोई डाइयरेक्षुन में यि तो कृस्ट्र लाइन सॉलिट में उसका आपका फिजिकल पारामिटर कै jobs कि अलग-alग होगा है कि अगर आप किसी तरफ में जाए तो किया होगा उसका आपका तो इसका आपका मेल्टिंग भी क्या होगा इस तरफ में बहुत किना उगा उसका बो होगा शॉप्स करेंगे goose था melting point boiling point surface tension viscosity will be same in along different direction अलग-अलग direction में जाएंगे तब भी हम लोग का वो क्या होगा उसका भेलू आपको same देखने को मिलेगा लेकिन इसमें क्या होता है वो अलग देखने को मिलेगा यह देखने का क्या है यह यह एक परकार का सтесь मुझे का चूलीड और दे आर से इसका इकजांपल हो गें एक सुगर मान लेजे कि उसको freeze करने का छमता है आप उसको zero degree का अंदर में उसको freeze कर सकते हैं लेकिन उसको क्या करेंगे आप zero degree से भी नीचे में उसको freeze करना करेंगे न तो वह क्या हो जाएगा वह एक आपका solid का रूप ले लेगा तो उसका example हो गया glass rubber को एक glass rubber यह सब भी गोल सकते हैं यह example हो गया अब क्लासिफिकेशन और crystalline solid क्लासिफिकेशन कैसे करेंगे तो चार टाइप का classification इसका आइनिक solid molecular solid carbon solid और metallic solid यह चार टाइप कर किस्टिलाइन solid को आपका divide कर दिये गया अब nature of constituent particle constituent particle का nature इसमें आइनिक solid में कैसा nature होगा constituent particle का जो छोटा-छोटा प्रेजेंट रहेगा तो उसमें होगा positive iron that is ketion बोल सकते हैं और negative iron यह आइनिक solid में present रहेगा और उसके बीच में कैसा यह रहेगा आपका force a strong electrostatic force of attraction रहेगा आइनिक solid में इसका एक्जामपल होगिया और पोटासियम नाइट्रेड मोलिकुलर solid का अंदर में nature of constituent particle क्या रहेगा molecules रहेगा और force कैसा रहेगा उसका बीच में wonder wall forces रहेगा cobalent solid का बीच में आपका cobalent solid का बीच में आपका constant particle atoms हो गया और लोका बीच में force कैसा होगा cobalent bond होगा और उसका example diamond silica यह दे सकते हैं चार नमर हो गया metallic solid metallic solid के अंदर में आपका positively charged metal iron होगा जो की बहुती speed move करता है आपका और यह उसका अंदर में क्या होगा force एक होगा उस force का नाम हो गया metallic bond metallic solid में metallic force होगा और उसका example हो गया all metals and alloy यह उसका example हो गया अब हो गया आपका different types of crystal system अलग टाइप का crystal system कैसा होता है these are the seven basic crystal system there are the seven basic crystal system exist in the universe साथ टाइप का crystal system आपका exist करता है universe में depending on the internal arrangement internal arrangement के अधार पर of atoms ions और molecules atoms ions और molecules का जो internal arrangement उसके अधार पर आपका seven basic crystal system को सजाए गया है whether the occupy corner face center and body center this seven crystal system further classified into 14 sub division 14 sub division types of bravai scientist किसने किया हो 14 sub division bravai scientist ने इस 14 sub division are together known as bravai latest यह bravai latest उसको कहा जाता है तो गाइस बोला गया है कि जो solid हो गया साथ टाइप का solid उस साइट टाइप का solid में यह जो internal arrangement यह सब atoms हो गया यह आइंस भी पकर सकते हैं यह internal arrangement मतलब corner का atom आपका 8 होता है और यह face center आपका total six होता है body center एक होता है तो इसके अधार पर साथ basic crystal system को सजाया गया है और उसको further sub division किया गया है जिसको bravai latest कहा जाता है तो गाइस यही था आपका solid state का अब मैं आपको solid state का part two में मिलूंगा जो कि आपका वीडियो होगा hashtag number two तो गाइस अगर आप वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो like and subscribe करना ना भूले थैंक्यू सो मच कर दो